देखिए फ्रेंड्स, इसमें स्वर्ण भस्म है मेरे पास, ये दिख रहा है आपका स्वर्ण भस्म। इसका प्राइस है, ये सौ एम जी है और ग्यारह सौ पच्चीस रुपये प्राइस है सौ एम जी का, ठीक है। और ये है स्वर्ण बंग, ये स्वर्ण बंग है, देखो आप अच्छे से देखो, ये स्वर्ण बंग है। इसका प्राइस है एक सौ छब्बीस रुपये। और ये कितना है? ये है आपका पाँच ग्राम, पाँच ग्राम है। अब इसमें अंतर क्या होता है, कुछ कुछ लोग क्या होता है, जो स्वर्ण भस्म होती है वो स्वर्ण बंग इसका निकाल के और स्वर्ण भस्म के नाम से बेच देते हैं। इसमें अंतर कैसा है मैं आपको बताता हूँ। ये स्वर्ण भस्म मैंने अभी ओपन किया है, ये स्वर्ण भस्म है मेरे पास, इसको मैं ओपन करता हूँ। तो ओपन करने के बाद क्या निकल रहा है, ये एक छोटी सी पुड़िया निकलती है, इसमें भस्म होती है भैया, इसमें भस्म होती है दोस्तों, जरा सी भस्म। देखो आप, अगर ये कैमरा फोकस कर रहा होगा तो जरा सी भस्म होती है, देखो ये बहुत जरा सी भस्म होती है, पॉलीथीन के अंदर है। मैं इसको ओपन इसलिए नहीं कर रहा हूँ, ओपन करूँगा तो ये पूरा बिखर जाएगा और ये कभी भी सोने जैसा नहीं दिखेगा। ये जरा सी पुड़िया है, ये सौ एम जी है, क्वान्टिटी इसका सौ एम जी और ग्यारह सौ पच्चीस रुपये प्राइस है, ठीक है। ये भस्म का मतलब ये हो जाता है कि आप भस्म यानी चीज़ जो बिल्कुल भस्म हो गई है, बिल्कुल ख़त्म हो गई है, उसे आप स्वर्ण भस्म कहेंगे। ये बहुत ज़रा सा निकलता है। इसको मैं दोबारा अपने इसके पैकेट में रख देता हूँ। ये स्वर्ण भस्म हो गया। अब बात करते हैं स्वर्ण बंग की। तो स्वर्ण बंग ये है, और जो लोग पाउडर बताते हैं ना कि स्वर्ण भस्म जो होता है वो सोने जैसी दिखती है, बहुत से लोगों को देखे मैंने मार्केट में। इसका प्राइस मात्र रुपये एक सौ छब्बीस रुपये है। और इसको अगर मैं ओपन करूँगा, देखो मैं इसको ओपन कर रहा हूँ अभी, ये स्वर्ण बंग है, देखो मैं इसको ओपन करके बताता हूँ आप लोगों को। इसको अगर मैं इसमें डालूँगा, देखिए मैं बताता हूँ, तो ये निकलता है सोने जैसा, ये गोल्डन कलर है इसका, ये देखो आप, ये गोल्डन कलर है, ये शाइन भी कर रहा है और ऐसा लगेगा कि बिल्कुल सोना है। ये स्वर्ण भस्म है ही नहीं गाइस, क्योंकि ये स्वर्ण बंग है। मैंने आपके सामने आपको निकाल के बताया है कि ये स्वर्ण बंग है। ये देखिए स्वर्ण बंग है ये। अब आपने कैमरे में फोकस कर लिया और इसको मैं दोबारा आपके सामने निकालता हूँ।
ये देखिए, ये पूरा जो है ना, ये स्वर्ण बंग है, स्वर्ण भस्म है ही नहीं ये ये स्वर्ण बंग है और ये स्वर्ण भस्म है जो मैं आपको बता रहा हूँ। इसको मैं दोबारा ओपन करके बता देता हूँ आप लोगों की सुविधा के लिए, क्योंकि आप लोग गुमराह ना हों, गलत चीज़ें लेने से बचें, इसलिए मैं ये सब चीज़ें आप लोगों को बता रहा हूँ। अपन इसको ओपन करते हैं। ये है इसकी डिब्बी, ये है स्वर्ण भस्म। देखिए आप अलग अंदर दिखेगा आपको, ये स्वर्ण भस्म है। इसको आप ओपन करिए। ओपन करने के बाद मैं इसकी पूरी पैकिंग इसलिए नहीं खोल रहा हूँ क्योंकि मेरे को उसको रीसेल भी करना है। ये सिर्फ आप लोगों के लिए मैं ला रहा हूँ। इसमें अगर अपन खोलते हैं तो सिर्फ एक छोटा सा डब्बा निकलता है और कुछ नहीं है। छोटी सी पुड़िया निकलती है इसके अंदर और कुछ नहीं है। ये देखिए, ये ये ब्लैक कलर का होता है, इसमें आप अंदर देख लीजिए। ये देखिए, ये स्वर्ण भंग है, ये स्वर्ण भस्म है। भस्म का मतलब होता है राख। ये स्वर्ण भंग है जो इसके अंदर है ना, ये स्वर्ण भंग है। ये देखिए, ये स्वर्ण भंग है। तो गाइस मैं ओवरऑल मतलब ये देखो, जैसे अब ये फैल भी गया ना तो ये ऐसा शाइन मारेगा। देखिए, ओवरऑल कहने का मतलब ये है कि आप लोग गुमराह ना हों, एक प्रॉपर गाइडेंस में आप ये चीज़ें लें। स्वर्ण भस्म बहुत बहुत ही ज़्यादा पावरफुल रहता है, इसलिए इसको कभी भी बिना किसी प्रिकॉशंस के ना लें, क्योंकि इसके साइड इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं। क्योंकि आप कोई भी चीज़ जो पावरफुल है अगर आप उसको कंज्यूम करेंगे बिना किसी प्रिकॉशंस के तो आपको दिक्कत होना ही है। तो आप कोशिश ये करें कि आप इसको आ, किसी गाइडेंस से लें, प्रिकॉशन से लें, या किसी के वैद्य हों आपके देख रेख। ये मैं इसको दोबारा इसमें डाल रहा हूँ क्योंकि ये पैक पैक होगा, दोबारा बाद में कर लेंगे इसको। याद रखिए ये स्वर्ण भंग है। जो भी सुनहरी चीज़ का पाउडर आपको बताएगा स्वर्ण भस्म, स्वर्ण भस्म बता के, तो वो कभी मत परचेज़ करिएगा, क्योंकि ये स्वर्ण भस्म नहीं स्वर्ण भंग है। ओवरऑल ये है कि आप इसको कभी परचेज़ मत करिएगा। अगर कोई कहता है कि स्वर्ण भस्म सुनहरे कलर की होती है तो ऐसा कुछ नहीं है दोस्तों। स्वर्ण भस्म मैंने आपको निकाल के बताया कि स्वर्ण भस्म अलग होता है और स्वर्ण भंग अलग होता है। ये स्वर्ण भंग है, ठीक है। तो आज का वीडियो यही था गाइस, और I hope you like this video. So stay tuned for my more vlogs and please subscribe to my channel, press the bell icon for new updates. Thank you and bye.